नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर Breaking News है कि हिमाचल प्रदेश में एक दिन में जो है सौ नए कोरोना पॉजिटिव मामले जो हैं आए हैं। तो कहां कहां के ये पॉजिटिव मामले आए हैं इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है वो शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर करके लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप कि मंत्री का अटेंडेंट और विधायक का पीएसओ भी पॉजिटिव, प्रदेश में सौ नए मरीज। तो हिमाचल प्रदेश में जो है कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। शुक्रवार को प्रदेश में सौ नए मामले जो है आए हैं। सोलन में छत्तीस, चंबा में तेरह, कांगड़ा में बारह, सिरमौर में पंद्रह, बिलासपुर चार, ऊना आठ, कुल्लू छः, मंडी एक और शिमला में पाँच नए मरीज आए हैं। इसके साथ ही प्रदेश में जो है कोरोना संक्रमितों का कुल आंकड़ा जो है वो तीन हज़ार एक सौ पचास पहुँच गया है। एक हज़ार एक सौ छप्पन सक्रिय मामले पॉजिटिव मामले हैं तीन हज़ार एक सौ पचास में से, और एक हज़ार नौ सौ चौवन मरीज जो हैं वो ठीक हो गए हैं। शुक्रवार को जो है एट्टी नाइन उनानवे मरीज और ठीक हो गए हैं। कोरोना से बारह की मौत हुई है और छब्बीस जो हैं वो राज्य के बाहर चले गए हैं। सिरमौर जिले में पंद्रह मामले जो हैं आए हैं। ऊर्जा मंत्री सुखराम चौधरी के कोरोना पॉजिटिव होने के साइड इफेक्ट अब देखने शुरू हो गए हैं। मंत्री का अटेंडेंट भी पॉजिटिव निकला है। वहीं पच्छाद की विधायक रीना कश्यप का पीएसओ भी पॉजिटिव निकला है। हालांकि उन, उनकी पत्नी और परिवार के अन्य सदस्यों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल शिमला में भर्ती ऊर्जा मंत्री सुखराम चौधरी की शुक्रवार को किडनी, शुगर समेत सभी टेस्ट रिपोर्ट सामान्य आई हैं। पॉजिटिव निकली उनकी दोनों बेटियों को भी यही भर्ती किया गया है। मंत्री सुखराम की पत्नी और तीसरी बेटी ने भी टेस्ट करवा लिया है। ऊर्जा मंत्री की पत्नी व चालक समेत खाद्य आपूर्ति निगम उपाध्यक्ष बलदेव तोमर की रिपोर्ट शनिवार को आएगी। इसके अलावा खेल मंत्री राकेश पठानिया, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सुरेश कश्यप, नाहन के विधायक डॉक्टर राजीव बिंदल, सिरमौर जिला भाजपा अध्यक्ष विनय गुप्ता की रिपोर्ट नेगेटिव आ गई है। शिमला में चार नए कोरोना मामले आए हैं। सेना के तीन जवानों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके अलावा अर्की के एक व्यक्ति की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है।
आईजीएमसी में इसका सैंपल लिया गया था। देर रात एसएसबी का जवान भी पॉजिटिव आया है। सीएमओ शिमला डॉक्टर सुरेखा चोपड़ा ने इसकी पुष्टि की है। सोलन ज़िले में बत्तीस नए मामले जो हैं आए हैं। इनमें सोलन से ग्यारह, परवाणु तीन, बीबीएन अठारह और नालागढ़ से जो है दो मामले आए हैं। मंडी ज़िले में भी एक मामला आया है। कोटली मंडी के व्यक्ति की रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई है। कांगड़ा ज़िले में शाम को कोरोना के बारह नए मामले जो हैं आए हैं। नए मामले परागपुर, देहरा, ज्वाली, फतेहपुर, पालमपुर और नगरोटा बगवां से हैं। एक संक्रमित का कोई यात्रा इतिहास नहीं है। संक्रमितों में नौ सेना के जवान शामिल हैं। सभी को कोविड केयर सेंटर डार शिफ्ट किया जा रहा है। चंबा ज़िले में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा रफ्तार पकड़ने लगा है। ज़िले में शुक्रवार को तेरह नए मामले जो हैं आए हैं। चंबा शहर के धड़ोग मोहल्ला में शुक्रवार को आठ नए कोरोना एक्टिव के मामले सामने आने आए हैं। यहाँ पहले एक साथ सोलह मामले आए थे। इसके अलावा एनएचपीसी कॉलोनी में एक सीआईएसएफ के जवान के रिश्तेदार युवती सहित सेना का जवान कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। ये दोनों होम क्वारंटीन थे और इनका यात्रा इतिहास भी है। युवती कर्नाटक से लौटी थी तो सेना का जवान लेह से चंबा लौटा था। लेकिन चिंता धड़ोग में आए आठ कोरोना संक्रमितों ने बढ़ाई है, क्योंकि इनका कोई भी यात्रा इतिहास नहीं है। लोग किस प्रकार से कोरोना पॉजिटिव हुए हैं, यह पहेली बनी हुई है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर राजेश गुलेरी ने बताया कि चंबा के धड़ोग मोहल्ला में कोरोना पॉजिटिव के संपर्क में आए जिन लोगों के सैंपल लिए गए थे, उनमें आठ लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके अलावा दो अन्य लोग जो बाहर से आए थे, उनकी रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। विभाग आगे की कार्रवाई को अंजाम दे रहा है। बिलासपुर ज़िले में कोरोना के चार और पॉजिटिव केस आए हैं। संक्रमितों को इलाज के लिए कोविड अस्पताल चांदपुर जो है शिफ्ट किया गया है। इनमें से तीन संक्रमित गृह संगरोध में थे तो एक पुलिस का जवान संस्थागत संगरोध में था। चिंतपूर्णी मंदिर में तैनात होमगार्ड की कोरोना रिपोर्ट जो है पॉजिटिव। ऊना ज़िले में शुक्रवार को चार विजिलेंस विभाग के कर्मचारी समेत आठ नए कोरोना पॉजिटिव केस जो हैं सामने आए हैं। चिंतपूर्णी मंदिर की सुरक्षा में तैनात एक होमगार्ड जवान कोरोना संक्रमित पाया गया है। मामला सामने आने के बाद मंदिर परिसर को सैनिटाइज कर दिया गया है। कॉन्टैक्ट हिस्ट्री स्वास्थ्य विभाग खंगाल रहा है। साथ ही शाम के समय बारीदार पुजारी के अलावा अन्य पुजारियों के जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। कोरोना संक्रमित जवान को खड्ड स्थित कोविड केयर सेंटर शिफ्ट कर दिया गया है। उक्त होमगार्ड जवान ने गुरुवार को अपना कोरोना टेस्ट करवाया है, जिसकी रिपोर्ट जो है शुक्रवार को शाम को आई।
जानकारी के अनुसार कोरोना पॉजिटिव आया होमगार्ड बीते गुरुवार को अपने ससुराल प्रभगपुर गया हुआ था, जहां उसे मलेरिया और जुकाम की शिकायत थी। इसके बाद इसने एहतियातन तौर पर अपना कोरोना टेस्ट करवाया था, जिसकी रिपोर्ट शुक्रवार को पॉजिटिव आई है। होमगार्ड जवान ने जो है शुक्रवार को दोपहर दो बजे से ही ड्यूटी संभाली थी और शाम को इसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई। वहीं मंदिर अधिकारी अभिषेक भास्कर ने मंदिर में तैनात सभी होमगार्ड जवानों को आदेश दे दिए हैं कि जो भी उक्त होमगार्ड के जवान के जो है संपर्क में आया है, वह खुद को होम क्वारंटीन हो जाए। मंदिर अधिकारी अभिषेक भास्कर ने बताया कि मंदिर में तैनात होमगार्ड जवान को तुरंत ड्यूटी से हटा दिया गया है। सभी पुजारियों को बता दिया गया है कि कोई भी अगर होमगार्ड के संपर्क में आया है तो खुद होम क्वारंटीन हो जाए। इसके अलावा कोरोना संक्रमित के संपर्क में आए छः होमगार्ड जवानों को होम क्वारंटीन जो है भेज दिया है। तो इस प्रकार सौ मामले जो है एक दिन में आए हैं और शिमला एसपी और एमसी कार्यालय सील क्वारंटीन किए कर्मी। तो दोस्तों ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर, Breaking News. अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर करके लाइक कर दें और Ankit Verma ALL HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।